दोस्तो स्वागत है आप सबका अभी आप जो वीडियो में देख रहे हो यह तोता गाटी है तीन धारा और कोडियाले के बीच में तोता गाटी पड़ती है चड़ाई के साथ साथ खड़ी पैनी चट्टाने और जीरो बैंड वाला यहाँ पर सफर देखने को मिलता है बहुत सारे मैसेजेस आये थे कि तोता गाटी का चार दाम ओल वैदर रोड का निर्माने कारिय जो वहाँ तीर गती से चल रहा है दिखाया जाए तो दोस्तो 2018 में 2019 में और 2020 में सेक्षन वाइस जो जो वहाँ कारिय हुआ है वो इस वीडियो में दिखाया गया है पूरी वीडियो जरूर देखेगा लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यावाद तो दोस्तो शुरुआत करते हैं 2018 से 2018 में कौडियाला में और 13 देप्रियाग में कारिय हो गया था शुरूर तोता घाटी में एकदम खड़ी पैनी चटान है तो अगर वहाँ कटान का कारिय सुरू करते तो रोड ब्लॉक होने के चांसेश थे जबकि ये मेंड रस्ता कहा जाता है रिसी केज से बदरिनात के दानात तक का तो अभी आप जो वीडियो में देख रहे हो ये 2018 का सिनारियो था उस समय ऐसे दिखता था तोता घाटी दोस्तों अब बात करते हैं 2019 की 2019 में कारिया ने गती पकड़ी और तीर गती से कटान और कटिंग का कारिया स्टार्ट हुआ अभी आप जो वीडियो में देख रहे हैं ये 2019 की वीडियो है उस समय तोता घाटी में क्या कारिय हुआ इसके कटिंग के कारण जाम भी लगा लेकिन दूरी बना बना के किलो मीटर के हिसाब से कटिंग की गई ताकि पूरी रोड जाम ना हो और वाइकल्स मूव करते रहें बड़ी कुसलता के साथ इस कार्य को पूरा किया गया और यातरा सुरू होते ही इस कार्य को रोग दिया गया था कुछ महिनों के लिए अचब यातर सल्टा त्याथेड़ बादिकित हैं यज दो बोला नो सोग्साल नग्ला ऊजियों जो गभाने गचर हो प्रॉशार सेंग्वार्डशी टॉच्छाओ सेंग्षेंग्स दोस्तों अब बात करते हैं 2020 की 2020 में काफी हद तक कटिंग का कार्या और रोड का चोड़ी करण का कार्या कुसलता पूर्वक पूर्ण किया गया अभी कुस दिनों पहले रोड को ब्लॉग भी किया गया था देव प्रियाग से तोता घाटी के बीच में ताकि कटिंग का कार्य तीर गति से चला जाए आपको जो वीडियो में दिखाया जा रहा है ये 2020 का अपडेट था तोता घाटी का फरवरी 2020 में हमने सफर किया था उस समय ये रिकॉर्डेट किया था ओप आपको ये वीडियो अच्छी लगियो पूरी वीडियो देखने के लिए आप सब का बहुत बहुत धन्यावाद कुरोना वाइरस के जंग से सारा देश लड़ रहा है और घर में बैटके ही हम आपको अपडेट देते रहेंगे भारना निकलिये अपने फैमिली के साथ क्वाल्टी टाम स्पेंट की दोता घाटी में बहुत जादा एक्सिडेंट्स होते थे दोस्तों पहले क्योंकि इसके कही कारण थे पर अब रोड चौड़ी करण होने के कारण क्या पता ये कम हो जाए और इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सबको बताना चाहूँगा कि प्लीज ओवर्टेक, हाई स्पीड, ड्रिंकिंग और मॉबाइल का यूज ना करे गाड़ी चलाते होए वहिकल चलाते होए आपकी फैमली आपके घर पे वेट कर रही है और वीडियो एंजोई कीजिए आप सब और अपनी कार की या वहिकल की सर्विसिंग जरूर करा लीजिएगा सफर में जाने से पहले फोप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो पूरी वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया थांक यू फ्रेंग, थांक यू एवर्वन